यह वीडियो केवल सामान्य जानकारी प्रदान करती है या किसी भी तरह से योग चिकित्सा राय का विकल्प नहीं है। अधिक जानकारी के लिए हमेशा किसी विशेषज्ञ या अपने चिकित्सक से परामर्श करें। चैनल इस जानकारी के लिए जिम्मेदारी का दावा नहीं करता है।
हाय दोस्तों, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी दोस्त shruti gupta और आज मैं आपको एक ऐसे पेड़ के बारे में बताने वाली हूं जो आप अपने घर में अक्सर आपने देखा होगा, ये सर्दियों के टाइम में या बारिश के टाइम में ये पेड़ अपने आप ही उगाते हैं, लेकिन ये एक आयुर्वेदिक पेड़ है, आपकी कई बीमारियों का इलाज कर सकता है। ये पीलिया के लिए रामबाण है। इसके अलावा आपके मुंह में छाले हो गए हैं तो ये काम आ सकता है। बहुत सारे इसके फ़ायदे हैं, सारे फ़ायदे आज मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी और साथ ही कुछ नुकसान भी बताऊँगी, तो वीडियो को पूरा कंप्लीट देखना। तो चलो आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। पेड़ की बात करें वो अपने आप उगता है, आपके गमले में भी उग सकता है, लेकिन ये देखिए, ये इस वक्त ये पुरानी बिल्डिंग है, ठीक है, आप देख सकते हैं मेरे घर में ये पुरानी बिल्डिंग है और वहाँ पर ये पेड़ अपने आप उगा हुआ है। इसमें वाइट कलर के फूल आते हैं और इस पेड़ का नाम है मुकैया या मकोए। वैसे आप नेट पे ढूंढेंगे तो मकोए के नाम पे मिलेगा, मुकैया के नाम पे नहीं मिलेगा। ये मुकैया जो इसका नाम है ना, एक्चुअली हमारे क्षेत्र में कहते हैं, हो सकता है आप अदर क्षेत्र में हो वहाँ पर इसे मतलब कुछ और नाम से जाना जाता है। तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि अगर आप इस पेड़ को पहचानते हो तो आपके क्षेत्र में ये पेड़ किस नाम से जाना जाता है। इसमें ये वाइट कलर के छोटे-छोटे फूल आते हैं और यहीं पे लगता है फल, और वो जो फल होता है कुछ ऐसे, ये देखिए, ये फल जो है अभी कच्चा है, पर ये बहुत ही स्वादिष्ट फल है और बहुत ही फ़ायदेमंद भी है। तो अभी इसमें कोई भी फल, एक फल पका हुआ है, मैं आपको दिखा देती हूँ। तो ये है वो फल, ये काले कलर की है, ठीक है। ओ पत्ती टूट गई। यहाँ देखिए कितने सारे फल लगे हुए हैं और मैं पकने का इंतज़ार कर रही थी क्योंकि ये खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट है। तो अभी इसके तीन चार फल पके हैं। ये सिर्फ काले कलर की नहीं होती, ये आपको आ, रेड कलर की भी मिलेगी, मतलब विभिन्न विभिन्न प्रकार के रंगों में ये मकोए के फल पाए जाते हैं। इसे कहीं पर रसभरी भी कहते हैं, पर हमारे यहाँ इसे मुकैया कहते हैं। तो इसका सेवन करना भी बहुत ज़्यादा ईजी है और बहुत सारी बीमारियों का ये इलाज भी करती है। तो दोस्तों ये है मकोय, जो एक ayurvedic पौधा है जिसका उपयोग कई बीमारियों में किया जाता है। मकोय के फल दिखने में काफ़ी छोटे-छोटे होते हैं, लेकिन खाने में काफ़ी मीठे और स्वादिष्ट लगते हैं। मकोय का सेवन स्वास्थ्य के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद माना जाता है। मकोय का सेवन किडनी के लिए तो किसी रामबाण से कम नहीं माना जाता। साथ ही मकोय का सेवन करने से कई और बीमारियां भी दूर होती है, लेकिन मकोय का सेवन अधिक मात्रा में नहीं करना चाहिए क्योंकि अधिक सेवन से स्वास्थ्य को फ़ायदे की जगह नुकसान पहुंच सकता है। आइए जानते हैं मकोई खाने के क्या-क्या फ़ायदे हैं और नुकसान। मकोई का सेवन किडनी के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद माना जाता है क्योंकि मकोई का सेवन करने से किडनी स्वस्थ रहती है। साथ ही इसके सेवन से किडनी संबंधी बीमारियों से छुटकारा मिलता है।
मकोई पीलिया में बहुत अधिक फ़ायदेमंद होता है। इसके लिए आपको मकोई के पत्ते का काढ़ा बना के सेवन करना चाहिए, क्योंकि काढ़े का सेवन करने से पीलिया की बीमारी से जल्द छुटकारा मिलता है। मकई हमारे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत करता है, जिससे आप किसी भी तरह की बीमारी की चपेट में आने से बच सकते हैं। मकोई मुंह के छाले के लिए भी फायदेमंद होता है। इसके लिए आपको मकोई के पत्ते चबाकर खाने चाहिए, जिससे आपको छालों से छुटकारा मिल जाएगा। बुखार को भी मकोई दूर कर सकता है। इसके लिए आपको मकोई के पत्ते का काढ़ा या फिर आप मकोई के पत्ते का चूर्ण बनाकर सेवन कर सकते हैं, जिससे इसके सेवन करने से बुखार उतर जाता है। मकोई का जूस और मकोई का चूर्ण आपको किसी भी ayurvedic शॉप पे मिल जाएगा या फिर आप ऑनलाइन भी इसे खरीद सकते हैं। मकोई दांतों के लिए भी फ़ायदेमंद है। इसके लिए आप मकोई के पत्तों का सेवन कर सकते हैं, जिससे दांत मजबूत भी होते हैं और दांतों के दर्द की समस्या भी ठीक होती है।
प्रकृति की हर चीज़ों के फ़ायदे हैं तो उसके नुकसान भी हैं। मकोई के भी कुछ नुकसान हैं, जैसे गर्भवती महिलाओं को मकोई का सेवन नहीं करना चाहिए, इससे बचना चाहिए, क्योंकि अगर आप इसका सेवन करेंगे तो आपकी परेशानियां बढ़ सकती है। मकोई से कुछ लोगों को एलर्जी हो सकती है, ऐसे में सेवन करने से आपको हेल्थ या स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है।
तो ये एक ही दाना आया, सारे दाने गिर गए, तीन चार दाने थे, बाकी सब कच्चे हैं। तो मैं इसको इसको टेस्ट करके आपको बताती हूँ। बहुत ही मीठी है। आपने रसभरी खाई है, बिल्कुल सेम टेस्ट है, जो येलो कलर की रसभरी आती है बिल्कुल सेम टेस्ट है और बहुत ही स्वादिष्ट है। तो अगर आप गर्भवती हैं तो प्लीज़ इसका सेवन ना करें बिना डॉक्टरी सलाह की। I hope ये जो आज का वीडियो है आपको जानकारी भरा लगा हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना एंड पहली बार चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बगल में लगी घंटी बजा दो। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।